होते हैं। सुनना बहुत इंपॉर्टेंट बात बताऊँगा, बिल्कुल आपके पते की बात है। मेरा जितना भी अनुभव है सारा मैं आपको बताता हूँ कि क्या मैंने उस टाइम पर एग्जाम टाइम में क्या होता है, क्या हमको करना चाहिए। सुनो बड़े आराम से, बिल्कुल चैट रेट बंद कर दो। देखो ये जो टाइम है ना, इस टाइम में होता क्या है, एग्जाम से दस बारह दिन पहले का टाइम है। इसमें अक्सर हमें, हमको लोगों को लगने मूड स्विंग्स होने लगते हैं, हेलुसिनेशन होने लगते हैं। हेलुसिनेशन एक वर्ड होता है जिसमें हमको चीज़ें होती कुछ है, दिखती कुछ है। हम लोग रात को सपने में भी लगने लगता है कि यार, मतलब ये उनके साथ मैं बता रहा हूँ जो बहुत मेहनत कर रहे हैं, वास्तव में जो बच्चे बहुत मेहनत कर रहे हैं ना, ये उनके साथ होता है। हमको लगता है कि यार चीज़ें समझ में ही नहीं आ रही है मुझे, तो मैं क्या करूं, मैंने इतना पढ़ा, मैंने पिछले छः सात महीने से पढ़ा, कुछ समझ में ही नहीं आ रहा। फिर मैं, फिर आप रात को लेट रहे हो, आप खड़े हुए एकदम से, भाई रात में दिमाग में कैलकुलेशन चल रही है कि यार उसका वो कहां पर थी राजधानी, दिमाग में चल रहा है अपना। आप सडनली आपने बुक बंद कर दी, वो राजधानी कहां थी, फिर आप सडनली खड़े होते हो, लाइट ऑन करते हो, अच्छा ये राजधानी है, फिर आप लेट जाते हो। यानी कि ये अब अभी तो स्टार्ट हुआ है और ये होता रहेगा, तो आपको उस बारे में बिल्कुल परेशान होने की एक परसेंट भी जरूरत नहीं है। ये हमेशा उस स्टूडेंट के साथ होगा जिसने बहुत मेहनत करी है। और जब जैसे ही एग्जाम आपके नजदीक आएगा ना, आपको यह लगेगा कि यार मुझे चीजें समझ में ही नहीं आ रही है। इवन आप बहुत छोटे छोटी चीजों को ये मान लो भूल जाओगे। आपको लगेगा कि तीन चार दिन पहले यार वो टेनिस टूर्नामेंट किसने जीता था, आप कंफ्यूज हो जाओगे, आपको याद ही नहीं आएगा, ये लगेगा आपको। लेकिन इससे वास्तविकता का कोई मतलब नहीं है। आप ये मत सोचना कि चीजें अगर मैं भूल रहा हूं तो क्या मैं वास्तव में भूल गया, बिल्कुल भी नहीं है। ये मैंने कहा हेलुसिनेशन है, हेलुसिनेशन है जो हमको लगता है कि चीजें जो हमारे दिमाग में चल रही हैं वो सब गायब हो गई। एग्जाम से एक दिन पहले हमको लगेगा कि मुझे कुछ भी नहीं आता। याद रखना, एग्जाम से एक दिन पहले आपको लगेगा कि मुझे तो कुछ भी नहीं आता, मैं ब्लैंक हूं बिल्कुल। मुझसे अगर ये कोई ये कहे कि दस गुणा बीस क्या होता है, मैं बिल्कुल नहीं बता पाऊंगा। मैंने कहा ये बिल्कुल हेलुसिनेशन होता है, कुछ भी नहीं। बाकी इसके अलावा आपको बहुत गजब की तैयारी है। बस याद रखना कि लास्ट के जो दो दिन है, लास्ट के जो दो दिन है आपके एग्जाम से जो लास्ट के दो दिन पहले है, मान लो आपका सोलह से एग्जाम शुरू है या पंद्रह से, उससे जो दो दिन या एक दिन पहले है, पढ़ाई बंद कर दो। मैं कहूंगा बिल्कुल हाँ जी सही कह रहा हूं, एक दिन पहले तो बिल्कुल पढ़ाई बंद कर दो। और पढ़ाई बंद करने का मतलब ये नहीं कि आप क्रिकेट खेलो, आप मूवी देखो, नहीं। आप क्या करो, अभी से एक पेज में हल्के हल्के शॉर्ट नोट्स बनाते चले जाओ कि दो तीन पेज बन जाएंगे, लास्ट के दिन उन्हीं को ही रिवाइज करो। होगा क्या, उससे आपको एक तो लिमिटेड चीज आपके पास रहेंगी। लास्ट के दिन जो भी स्टूडेंट इतनी मोटी मोटी कॉपी लेकर बैठेगा वो हमेशा एग्जाम में कंफ्यूज होगा। आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, पेज में चीजों को समेटना है। लास्ट के दिन दो तीन पेज रखो, उसमें कुछ मैथ के फॉर्मूले होंगे, कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड्स होंगे। बस करंट अफेयर पे लास्ट के दिन आप इतना कर सकते हो कि करंट अफेयर पढ़ सकते हो। बिल्कुल करंट अफेयर के अलावा लास्ट के दिन कुछ नहीं पढ़ना। आपका पेपर अगर सोलह को है तो पंद्रह को आपको केवल और केवल करंट अफेयर पढ़ना है। इसके अलावा एक सेकंड के लिए कुछ नहीं पढ़ोगे। आपने पढ़ोगे तो आप भूलते चले जाओगे। मान लो आप लास्ट के दिन मैथ का समय कार्य चैप्टर लेकर बैठ गए, तो भाई मैं अपने अनुभव के साथ बता रहा हूं, आप समय कार्य लेकर बैठोगे ना, आपको ना तो समय कार्य में कुछ समझ में आएगा और आपके दिमाग में पता है क्या बात चलेंगी, यार मुझे तो लग रहा है मेरा टाइम स्पीड डिस्टेंस भी छूट रहा है। फिर आप समय कार्य को बंद करोगे, टाइम स्पीड डिस्टेंस खोलकर बैठ जाओगे, टाइम स्पीड डिस्टेंस खोलकर बैठोगे, आपको लगेगा अरे प्रतिशत में वो वाला कॉन्सेप्ट तो मैंने पढ़ा ही नहीं, फिर आप प्रतिशत खोलकर बैठ जाओगे। तो ये बड़े बड़ी चीजें तो आपको नहीं छेड़नी। करंट अफेयर में चीजें समेट लेनी, अच्छा ये, अच्छा ये ये अवार्ड इसको मिले, ये अवार्ड इसको मिले, बात खत्म। लास्ट के दिन आपको यही करना है।
ये मैं कह रहा हूं कि ये आपके दिमाग में अगर ये चीज चल रही हो कि मैं चीजें भूलता जा रहा हूं, बिल्कुल गलत है। ये इस बात नेगेटिव थॉट आएंगे, जो रैंक वन आएगी, जिसकी रैंक वन आएगी, नेगेटिव थॉट उसके दिमाग में भी चल रहे हैं, लेकिन उसको अपने ऊपर हावी नहीं होने देना। आपको बिल्कुल भी नेगेटिव थॉट्स को अपने ऊपर हावी नहीं होने देना है। एग्जाम से एक दिन पहले केवल और केवल पेजों में चीजों को समेट लेना, करंट अफेयर पढ़ना है, ना तो आपको जीएस पढ़नी, ना आपको रीजनिंग पढ़नी, ना आपको मैथ पढ़ना, कुछ नहीं पढ़ना। एग्जाम से एक घंटे पहले तक भी आपको लगेगा अरे वो फॉर्मूला क्या था, ये चलेंगे दिमाग में बात चलेंगी। लेकिन मैं आपको बता रहा हूं, अगर आपकी तैयारी अच्छी है तो एग्जाम में जब आप बैठोगे ना और वो चीज आपके दिमाग में आ गई, वो सामने आपके आ गई ना जो आप भूल रहे थे, आप एक सेकंड के अंदर उस चीज को सॉल्व कर दोगे, एक सेकंड के अंदर। मैं आपको बता रहा हूं, देख लेना आप इस चीज को, ठीक है। तो लास्ट के दिन की स्ट्रेटेजी मैंने बताई, बाकी ज्यादा लोड मत लो, है ना, लिमिटेड चीजों को समेटो, नई चीज मत पढ़ो। गागर में सागर शुरू हो रही है, उसमें आपको लिमिटेड चीज पढ़ाई जाएंगी, उनको रिवाइज करो, खुश रहने की कोशिश करो जितने रह सकते हो। दूसरी बात, आज से लेकर और एग्जाम तक मुझसे वादा करो कि डेली, पहले आप करते होगे नहीं करते होगे, लेकिन डेली एक घंटा अपने पेरेंट्स को जरूर दोगे, उनके पास बैठोगे। पता है होता क्या है, जब हमारी टेंशन हमारे दिमाग को होती है ना, आप एक घंटा अगर अपने पेरेंट्स को दे दोगे ना, वो सारी टेंशन खत्म हो जाती है, ऑटोमेटिकली खत्म हो जाती है सारी टेंशन। एक घंटा अपने मम्मी पापा के पास बैठो, कुछ भी बात मत करो, उनके पास बैठकर फोन भी अगर आप चलाते रहोगे ना तो भी आपको बहुत रिलीफ मिलेगा। एक घंटा नहीं तो पैंतालीस मिनट तो कम से कम बैठो अपने मम्मी पापा के पास, तो लेकिन वो बहुत कारगर साबित है। दूसरी बात, जब एग्जाम देने आप जाओ ना, एग्जाम देने जाओ तो एक प्रेशर अगर आपको दिमाग से हटाना है ना एग्जाम से पहले, तो पता है क्या करना, आप अपने मम्मी और पापा के पैर छू के जाना। देखना घर से लेकर एग्जाम सेंटर तक दिल में एक अलग सी जुनून होगा कि मैं अपने मम्मी पापा का आशीर्वाद लेकर आया हूँ। ये बात मेरी याद रखना, अगर आप पैर छू के जाओगे ना, एक अंदर बहुत अलग सी एनर्जी आपके अंदर आएगी एग्जाम में, अरे मैं तो ब्लेसिंग लेकर आया हूँ अपने मम्मी पापा की। तो ये सभी आपको काम करना है। बाकी आप सभी का सिलेक्शन होगा, सिलेक्शन के बाद मिलेंगे हम लोग जरूर। ये आज लास्ट क्लास थी, काफ़ी दिन आप लोगों के साथ रहा, कुछ अच्छी चीज़ें हुई, कुछ गलत चीज़ें हुई, लेकिन मैंने आपको डांटा, आप लोग मुझसे गुस्सा हुए, डिसलाइक किया, लाइक किया, छोड़ो वो सब चीज़ छोड़ो, बिल्कुल एक तरफ रख दो वो चीज़ें। तो तीन साढ़े तीन महीने बहुत सारी चीज़ें मैंने आपको दी। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, इतना समय आप लोगों ने मुझे दिया, इतना विश्वास मुझे आपने दिखाया, अपना मेरे ऊपर इतना विश्वास किया, चीज़ों को सेक्रीफाइस कर करके मेरी वीडियोज़ आपने देखी, बिल्कुल एक विश्वास के साथ। तो ठीक है, बाय बाय, धन्यवाद।